नमस्कार दोस्तों, Teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे IACS, Indian Association for the Cultivation of Science, one of the oldest and prestigious institution है इंडिया का। लगभग डेढ़ सौ साल पहले 1876 में इसको बनाया गया था सिर्फ साइंस के सेक्टर में रिसर्च के लिए। तो आज यहाँ इंटीग्रेटेड PhD एंड PhD के लिए एडमिशन का जो notification है 2021-22 के लिए वो आ चुका है ऑलरेडी। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये Teachersin चैनल फुल्ली डेडिकेटेड है उनके लिए जिन्होंने फ्यूचर में एक अच्छा teacher, professor, assistant professor, lecturer बनना चाहते हैं। यहाँ हम टीचर से related studies, competitive exams and job के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो इसलिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे जो हमारा जो सोशल मीडिया साइट दिया गया है Facebook, Twitter और LinkedIn को आप फॉलो कीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये है इसका official website, Indian Association for the Cultivation of Science. ये लोकेटेड है वेस्ट बंगाल में। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, इसका जो चार डिपार्टमेंट है, पांच डिपार्टमेंट है, school of applied and interdisciplinary science, school of biological science, school of chemical science, school of material science, then school of mathematical and computational science and school of physical science. ये पांच सब्जेक्ट में यहाँ BSc, MSc and PhD provide किया जाता है। तो आप थोड़ा सा नीचे आओगे, यहाँ आप देख सकते हो यहाँ notification आया है इंटीग्रेटेड PhD के लिए एंड फुल टाइम PhD के लिए। तो हम दोनों देखेंगे। तो पहले हम PhD के जो notification है वहाँ हम क्लिक करते हैं। तो देखिए ये है इसका official notification, PhD admission details for autumn semester 2021। तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। एक मिनट, इसको हम राइट क्लिक करके ओपन करते हैं। ठीक है, तो ये है इसका ऑफिशियल notification, आप देख सकते हो Indian Association for the Cultivation of Science, ये deemed to be university under de novo category. ये जो डी नोवो कैटेगरी होता है एक स्पेशल कैटेगरी होता है, जो भी इंस्टीट्यूट फुल्ली डेडिकेटेड है इनोवेशन एंड रिसर्च के लिए उसी को ही डी नोवो कैटेगरी दिया जाता है। तो ये जो इंस्टीट्यूट है ये फुल्ली डेडिकेटेड है रिसर्च एंड इनोवेशन के लिए। तो हम थोड़ा सा नीचे चलेंगे। Applications are invited for the admission to PhD program. तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप यहाँ देख सकते हो, मास्टर्स में कम से कम 55% मार्क चाहिए जनरल के लिए and S C S T O B C के लिए 50%। इसके साथ साथ किसी भी एक नेशनल एंट्रेंस में क्वालिफाई होना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि यूजीसी और C S I R NET और गेट, जे ई एस टी, जेन इंस्पायर, इस प्रकार का किसी भी एंट्रेंस में क्वालिफाई होना बहुत ज़रूरी है। तो और इसके साथ साथ जो रिलैक्सेशन जो मिलता है S C S T O B C के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, सारे के सारे सेम रिलैक्सेशन यहाँ भी आपको मिल जाएगा। और एज यहाँ मेंशन किया गया है 28 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए एप्लीकेशन एप्लीकेंट का, और इंडियन सिटीजन होना चाहिए, ठीक है। और इसका जो एडमिशन का जो प्रोसीजर है, एप्लीकेशन आपको जो भेजना है, ये जो मेल आईडी जो दिया गया है, इस मेल आईडी पर आपको भेजना पड़ेगा इसका जो एप्लीकेशन। ये जो मेल आईडी आपको दिया गया है, इस मेल आईडी पर आपको भेजना पड़ेगा। कब तक? इसका जो लास्ट डेट है ये है इलेवेंथ जून 2021, यह है इसका लास्ट डेट। इलेवेंथ जून 2021 से पहले या इलेवेंथ जून को आपको भेजना पड़ेगा बाय ईमेल एप्लीकेशन प्रोसीजर। तो मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। देखिए ये जो दोनों है, ये दो है आपका application form, application form for the admission to the PhD program और synopsis of the applicant for admission to PhD program. एक एक्सेल सीट है, ये एक uh, आपका वर्ड फाइल है। मैं आपको दोनों दिखा देता हूँ। तो ये दोनों आपको uh, भेजना पड़ेगा। देखिए ये है सिनॉप्सिस का एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। और ठीक इसी प्रकार आपका जो ये है आपका एप्लीकेशन फॉर्म, इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद इसको फिलअप करके आपको भेजना है। तो इस मेल आईडी पर आपको भेजना है, यहाँ लिखा गया है, इसको भेजना है। और इसका जो लास्ट डेट है इलेवेंथ जून 2021। बाकी आप यहाँ देख सकते हो डिपार्टमेंट के हिसाब से कौन कौन सा सब्जेक्ट में कितने कितने वैकेंसी है। जैसे कि यहाँ केमिकल साइंस, केमिकल साइंस में आपको मिल जाएगा ऑर्गेनोमेटालिक केमिस्ट्री में आपको 4 वैकेंसी है, ये केमिस्ट्री डिपार्टमेंट के अंदर आता है। जैसे कि molecular recognition and sensing and catalysis, इसमें एक स्टूडेंट की वैकेंसी है, ये भी केमिस्ट्री के अंदर आता है। देन आपका theoretical and computational chemistry and soft matter science, इसमें 2 कैंडिडेट की ज़रूरत है, ये भी केमिस्ट्री के अंदर है। इस प्रकार का सारे के सारे आप देख सकते हो डिपार्टमेंट वाइज कितने कितने वैकेंसी है और इसका क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। Then school of mathematical and computational science, then आप यहाँ देख सकते हो biological science, then school of applied and interdisciplinary science, then school of physical science, then school of material science, ये सारे के सारे आप देख सकते हो। और इसका एप्लीकेशन फ़ी कितना है? एप्लीकेशन फ़ी है जनरल के लिए बारह सौ रुपया और S C S T reserve category के लिए है छः सौ रुपया, आप यहाँ देख सकते हो। और ये जो अकाउंट नंबर दिया गया है, इस अकाउंट नंबर से आपको एन ई एफ टी करना है, इस अकाउंट नंबर पे आपको एन ई एफ टी करना है, नहीं तो एस बी आई काउंटर में आपको इसका चालान मिल जाएगा, इसमें आपको दे सकते हो, फिलअप कर सकते हो। अमाउंट देने के बाद इसका जो रेफरेंस नंबर जो जनरेट होगा, इस रेफरेंस नंबर आपको मेंशन करना पड़ेगा आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म में। और फीस आप यहाँ देख सकते हो, PhD जो डायरेक्ट एडमिशन के लिए जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए ये है और एस सी एस टी के लिए ये फीस मेंशन किया गया है।
और एप्लीकेशन भेजने के बाद आपका जो इंटरव्यू के लिए जो शेड्यूल होगा ये लगभग ट्वेंटी फर्स्ट जून से लेकर थर्ड जुलाई तक ये होगा। उसके बाद आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। ठीक है, ये गया आपका डायरेक्ट PhD. तो अभी हम देखते हैं कि इंटीग्रेटेड PhD के लिए, तो हम इसको राइट क्लिक करके ओपन करेंगे। ये यहाँ देखिए, यहाँ मेंशन किया गया है click here to detailed advertisement. मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। Click here to detailed advertisement. हाँ, तो यहाँ और एक चीज़ मैंने भूल गया, यहाँ सारे के सारे स्टूडेंट को यहाँ स्टाइपेंड मिलेगा। जितने भी सारे स्टूडेंट है यहाँ एडमिशन लेगा, सारे के सारे स्टूडेंट को यहाँ स्टाइपेंड मिलेगा। और तो हम इसी के ऊपर क्लिक करते हैं, click here to detailed advertisement. तो ये है इसका डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट, इसको भी थोड़ा जूम कर लेते हैं। तो ये जो फर्स्ट notification है आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ मेंशन किया गया है bachelors, master, masters, integrated masters, PhD and PhD programme. यहाँ से भी आप डिटेल्स आपको मिल सकता है। देखिए, admission to the masters and integrated masters PhD programme, master के साथ आप भी PhD कर सकते हो। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन चाहिए, इसका एक खुद का एक एंट्रेंस टेस्ट होता है। जो भी बैचलर्स डिग्री में अच्छा रिजल्ट करता है, उनके जो एडमिशन लेना चाहता है या इंटीग्रेटेड PhD में, तो उनका एक खुद का एक रिटन टेस्ट होता है, उसमें रिटन टेस्ट आपको देना पड़ेगा। तो इसको बोला जाता है MPST, pre masters interview screening test. ठीक है, तो यहाँ आपको ये टेस्ट देना पड़ेगा। टेस्ट में क्वालिफाई होने के बाद आपको मिलेगा मास्टर्स, इंटीग्रेटेड मास्टर्स PhD के लिए। और मास्टर्स में एडमिशन के बाद आपको ट्वेल्व थाउजेंड करके आपको पर मंथ स्टाइपेंड मिलना शुरू हो जाएगा। मास्टर्स में आपको यहाँ स्टाइपेंड मिलेगा। उसके बाद दो साल के बाद आपको इवेल्युएट किया जाएगा कि आप इंटीग्रेटेड PhD के लिए अवेलेबल हो कि नहीं, यदि आप मीन्स एलिजिबल हो कि नहीं। यदि आप एलिजिबल हो तो आपको इंटीग्रेटेड PhD दिया जाएगा और उसके साथ साथ यूनिवर्सिटी का स्टाइपेंड आपको मिल, मिल जाएगा। और इसके साथ आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ सिर्फ हर डिपार्टमेंट से मैक्सिमम ये सिर्फ ट्वेंटी स्टूडेंट को ही लेंगे। यहाँ आप देख सकते हो, out of which a maximum of twenty candidates will be selected for admission in each of the school. तो हर स्कूल के लिए सिर्फ ट्वेंटी कैंडिडेट को ही सिलेक्ट किया जाएगा इंटीग्रेटेड PhD के लिए। ठीक है, और इसका जो टाइम अभी तक नहीं आया है, यहाँ आ जाएगा। यहाँ जैसे कि मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो। मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको। ऑनलाइन एप्लीकेशन अभी तक शुरू नहीं हुआ, ये जल्दी आ जाएगा। टू बी अनाउंस्ड यहाँ मेंशन किया गया है, तो ये आ जाएगा।
और जो जो भी इंटीग्रेटेड PhD करना चाहते हो तो यहाँ कर सकते हो। इसका सारे के सारे डिटेल्स आपको यहाँ मिल जाएगा, इस पेज में मिल जाएगा आपको। देखिए सारे के सारे मेंशन किया गया है कि to be announce, to be announce, to be announce, tentative July, to be announce, to be announce. तो इस पेज में भी आपको PhD का भी डिटेल्स भी यहाँ मिल जाएगा, admission to the PhD program in autumn semester 2021। तो मैंने जो आपको बताया वही सारे के सारे चीज़ यहाँ भी मेंशन किया गया है। ये पूरा एक फुल ब्रोचर है बैचलर्स, मास्टर एंड PhD के लिए, आप यहाँ भी देख सकते हो। तो ये था डिटेल्स, सारे के सारे जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप इसको जितना जल्दी हो सके आप डाउनलोड करके आप यहाँ अप्लाई कर दीजिए। तो ये था details. Thank you, all the best.